Muscular system का काम होता है बॉडी की मूवमेंट्स प्रोवाइड करना। बर्ड्स में जो मस्कुलर सिस्टम वेंट्रल साइड का है that is well developed, but dorsal side में जो मसल्स हैं दे आर एट्रोफाइज्ड। एट्रोफाइज्ड मतलब कि वो श्रिंक्ड हैं, क्योंकि जो डोर्सल साइड पे ट्रंक वर्टिब्रे प्रेजेंट है वो इमोबाइल होते हैं। तो अगर उनमें मूवमेंट होनी ही नहीं है तो जो मसल्स हैं जो कि मूवमेंट में हेल्प करते थे वो भी धीरे-धीरे करके श्रिंक हो जाएँगे, क्योंकि उनका काम ही नहीं वो कर पा रही हैं, तो वो काम भूल जाएँगी। अब मसल्स को हम पढ़ रहे हैं अंडर अपेंडिकुलर मसल्स। बर्ड्स के केस में सिर्फ अपेंडिकुलर मसल्स पाई जाती हैं, मतलब जो बॉडी के मिडल एक्सिस पे नहीं होती, जो साइड्स में होती हैं। ये मसल्स फर्दर दो टाइप्स की हैं। हम ये जानते हैं कि बर्ड्स के पास फोर लिम्ब होते हैं मूवमेंट के लिए एंड इसके अलावा हाइंड लिम्ब होता है मूवमेंट के लिए। जो फोर लिम्ब होता है it is modified to form wings. तो जो मूवमेंट्स हैं अब उसको हम दो सेक्शंस में पढ़ेंगे, एक जो विंग्स की हेल्प से होती है मूवमेंट और दूसरी जो हाइंड लिम्ब की हेल्प से मूवमेंट होती है। तो जो विंग्स की हेल्प से मूवमेंट होती है, जो विंग्स के मसल्स से मूवमेंट होती है, उन मसल्स को बोला जाता है फ्लाइट मसल्स। उसके बाद हम देखेंगे फ्लाइट मसल्स के अलावा मसल्स ऑफ हाइंड लिम्स कैसे मूवमेंट करवाती हैं। फिर देखिए स्टार्ट कर रहे हैं फ्लाइट मसल्स से। फ्लाइट मसल्स तीन कैटेगरीज में रखी जाती हैं। First is pectoral muscle. Pectoral muscle जो फोर लिम्स वाला जो एरिया है उस साइड जो मसल्स होंगी वो वाली। Then other is accessory muscles and third one is tensor muscle. इन तीन, तीनों को वन बाय वन पढ़ते हैं। स्टार्ट करते हैं पेक्टोरल मसल से। पेक्टोरल मसल फर्दर दो टाइप्स की होती हैं। वन इज पेक्टोरलिस मेजर जो सबसे ज्यादा अमाउंट में प्रेजेंट होती है, it is pectoralis major. Other is pectoralis minor. तो देखिए पेक्टोरलिस मेजर मसल जो है ये बर्ड की बॉडी का वन फिफ्थ वेट ऑक्यूपाई करती है। इसकी शेप होती है ट्रायंगुलर एंड ये लाई करती है स्टर्नम के साइड में। ये मान लीजिए ये है स्टर्नम, ब्रेस्ट बोन है। ब्रेस्ट बोन के साइड में दो ट्रायंगुलर मसल्स दिखेंगे आपको, दैट इज पेक्टोरलिस मेजर। अब देखिए ये जो दोनों ट्रायंगुलर मसल्स हैं पेक्टोरलिस मेजर कहाँ है, ये ब्रेस्ट वाले एरिया में है। ब्रेस्ट वाले एरिया में राइट साइड पे भी एक बोन होती है जो कॉलर का पार्ट फॉर्म करती है, वैसे ही लेफ्ट साइड पे भी एक बोन होती है जो कॉलर का पार्ट फॉर्म करती है। इसे बोलते हैं कॉलर बोन या क्लेविकल। तो हम ये भी देख रहे हैं पेक्टोरलिस मेजर क्लेविकल के नीचे पाई जाती है एंड ये क्लेविकल से अटैच्ड भी होती है।
एंड क्लेविकल फर्दर अटैच होता है फोर लिम्ब के पहले पार्ट से, जिसको बोला जाता है humerus. This is humerus. Then fore limb का दूसरा पार्ट आता है रेडियो अल्ना, एंड फिर उसके बाद हैंड आ जाता है, हैंड में डिजिट्स आ जाती हैं। तो देखिए जो क्लेविकल है उससे पेक्टोरलिस मेजर अटैच्ड है एंड ये फर्दर ह्यूमरस से अटैच्ड है। एंड ये जो अटैचमेंट है वो कुछ टिश्यू की हेल्प से होती है, उन टिश्यूज को बोला जाता है टेंडन्स। हमें ये पता है ह्यूमरस एक बोन है एंड पेक्टोरलिस मेजर एक मसल है। वो टिश्यूज जो बोन और मसल के बीच में कनेक्शन करवाते हैं, कम्युनिकेशन करवाते हैं, they are called as tendons. So अभी तक क्या देखा हमने कि स्टर्नम के अराउंड ये जो पेक्टोरलिस मेजर मसल्स हैं ये ह्यूमरस के साथ कनेक्ट हो जाती हैं बाय टेंडन्स। इसके अलावा ये जो आ, मसल है पेक्टोरलिस मेजर, ये रेड कलर की होती है, काफी डार्क रेड कलर की होती है बिकॉज इनमें ब्लड वेसल की सप्लाई देखी जाती है। फिर देखिए इनका काम क्या होता है, जैसे ही पेक्टोरलिस मेजर मसल कॉन्ट्रैक्ट करेगी, कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो ये अपने आप को नीचे की तरफ लेके जाएगी, तो इसको हम बोलेंगे डिप्रेसर। इसने अपने आप को नीचे किया। अब जैसे ही नीचे किया, बर्ड के जो विंग्स हैं, ये जो ह्यूमरस वाला रीजन है या फोरलिम्ब वाला पार्ट है, ये सारा विंग में मॉडिफाई होता है, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं। तो अगर ये मसल कॉन्ट्रैक्ट करके नीचे आई तो ये सारा पार्ट जो इसके साथ कनेक्टेड था ये भी नीचे आ जाएगा। तो इस कंडीशन को बोलते हैं down stroke. So pectoralis major bird के अंदर डाउन स्ट्रोकिंग करवाती है। जैसे ये डाउन स्ट्रोक होगा, बर्ड की बॉडी ऊपर की तरफ अपलिफ्ट होगी, प्रोपेल करेगी बॉडी। ये जो विंग की डाउन स्ट्रोकिंग है, it will propel body to move upward. तो फ्लाइट लेने का पहला तरीका आ गया है, पहली चीज स्टार्ट हो गई है by help of pectoralis major muscle. फिर उसके बाद प्रॉपर फ्लाइट लेने में जो हेल्प करेगी it is next muscle, that is pectoralis minor muscle. तो देखिए पेक्टोरलिस माइनर मसल, ये इसकी लोकेशन देखिए पहले, ये क्लेवियस के, क्लेविकल के नीचे होती है, सो इसे बोला जाता है सब क्लेवियस बोन। इसके अलावा कैराकॉइड के ऊपर होती है तो इसे सुप्रा कैराकॉइड भी बोला जाता है। इन दोनों के बीच में होती है, कैराकॉइड और क्लेवियस के बीच, क्लेविकल के बीच में, तो मतलब बहुत डीपली एम्बेडेड होती है, इसलिए इसको डीप पेक्टोरलिस मसल भी कहा जाता है। छोटी सी बोन है, इलोंगेटेड बोन है। इसका काम क्या होता है, पोजीशन हमने देख ली, क्लेविकल और कैराकॉइड के बीच में है, कैराकॉइड ऊपर है, क्लेविकल नीचे, उसके बीच में पेक्टोरलिस माइनर मसल है। ये क्या करेगी, ये बिल्कुल पेक्टोरलिस मेजर का उल्टा काम करती है।
पेक्टोरलिस मेजर बर्ड के विंग को नीचे की तरफ करती थी, जिसकी हेल्प से बर्ड की बॉडी ऊपर प्रोपेल होती थी, अपलिफ्टिंग होती थी। ये क्या करेगा, ये विंग को ऊपर की तरफ मूव करवाएगी। जैसे ही विंग ऊपर की तरफ मूव किया, इसे बोला जाएगा एलिवेशन। तो इसको बोल सकते हैं ये एक एलिवेटर मसल है। इसके अलावा इसके लिए एक और टर्म यूज करेंगे, अप स्ट्रोकिंग। ये विंग ऊपर की तरफ मूव किया तो अप स्ट्रोकिंग हुई। तो पहला वो पार्ट था जिसकी हेल्प से विंग नीचे मूव किया, दूसरा वो पार्ट हुआ जिसकी हेल्प से विंग ऊपर मूव किया। फाइनली इसकी वजह से बर्ड टेक ऑफ कर जाएगा, मतलब फ्लाइट ले लेगा। सो ये दोनों मसल्स हेल्प करती हैं फ्लाइट लेने में। अब इसको थोड़ा और डिटेल में देखते हैं। देखिए जो क्लेविकल बोन है, clavicle, collar bone, scapula and coracoid, ये तीनों पास पास प्रेजेंट होती हैं। इनके जंक्शन पे एक एपर्चर प्रेजेंट होता है, उस एपर्चर को बोला जाता है फोरामेन ट्रायोसम, ट्रायोसियम। देखिए ये फोरामेन ट्रायोसियम मैंने क्या बोला, इन तीनों के जंक्शन पे प्रेजेंट, एंड ये तीनों ह्यूमरस के पास होती हैं। ह्यूमरस क्या है, विंग का एक पार्ट है। तो अब देखिए जैसे ही पेक्टोरलिस माइनर मसल कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो ये क्या करेगी, फोरामेन ट्रायोसियम को कॉन्ट्रैक्ट कर देगी। एंड जैसे ही फोरामेन ट्रायोसियम कॉन्ट्रैक्ट हुआ, ये ह्यूमरस को ऊपर की तरफ लेके जाएगा, ह्यूमरस को पीछे और ऊपर लेके जाएगा। तो ऊपर हुआ मतलब अप स्ट्रोकिंग हुई या एलिवेशन हुई। Finally it will lead to take off. So देखिए pectoralis minor is elevator muscle, it goes upstroke of wing. जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेगी फोरामेन ट्रायोजियम पुली की तरह काम करेगा, ह्यूमरस को पीछे और ऊपर लेके जाएगा एंड फाइनली फ्लाइट ले ली जाएगी। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं एक्सेसरी मसल्स की। अभी हमने देखी पेक्टोरल मसल्स। एक्सेसरी मसल्स भी एलिवेट या डिप्रेस करने में ही हेल्प करेंगी फ्लाइट के टाइम पे। ये मेनली दो मसल्स होती हैं एक्सेसरी मसल्स जो एलिवेशन या डिप्रेशन करवाती हैं। दे आर लोकेटेड और they arise from coracoid. Coracoid से अराइज होती हैं। They are called as coracobrachialis longus and coracobrachialis brevis muscles. ये ह्यूमरस के पास हुई, चाहे कैराकॉइड हो चाहे क्लेविकल हो या स्कैपुला हो, ह्यूमरस के ही पास होते हैं। तब ये दोनों मसल्स कॉन्ट्रैक्ट रिट्रैक्ट करके विंग को रोटेट करने में हेल्प करती हैं।
फिर आ जाती हैं और accessory muscles, biceps and triceps. ये भी इंट्रिंसिक मसल्स हैं, ये फ्लाइट के टाइम पर एडजस्टमेंट्स में ही हेल्प करेंगी। Next is muscles of foramen. Foramen जो अभी हमने पढ़ा, फोरामेन ट्रायोजियम, उसकी एक मसल होती है जो रेडियस के साथ अटैच्ड होती है। हमने ये पढ़ा फोरलिम्ब का ऊपर वाला पार्ट होता है ह्यूमरस, देन आ जाती है रेडियस, अल्ना, एंड फिर उसके बाद हैंड आ जाता है तो डिजिट्स आएँगे। तो ये जो रेडियस और अल्ना है, इसके साथ जो रेडियस है उसके साथ एक, अ, मसल होती है that is extensor carpi radii radialis, and जो अल्ना के साथ अटैच होती है फोरामेन की muscle that is extensor carpi ulnaris. इनका काम है स्ट्रेचिंग करना, स्ट्रेचिंग भी करना और फोल्डिंग भी करना। नेक्स्ट रेडियस बोन जो है ये इसको रोटेट किया जा सकता है by the help of brachioradialis muscle. फिर डिजिटल मसल्स डिजिट को कंट्रोल करते हैं, जो हैंड के डिजिट्स हैं उनकी रोटेशन, उनकी मूवमेंट कंट्रोल करते हैं। फिर आ जाती है पॉलिसिस मसल, ये बास्टर्ड विंग को मूव करवाते हैं। बास्टर्ड विंग हम क्विल फैदर्स में पढ़ चुके हैं, इसको एलास्पूरिया बोलते हैं। जो फर्स्ट डिजिट है उसके ऊपर एक बंच सा प्रेजेंट होता है फैदर्स का, छोटा-छोटा tuft of feather is present, that is called as ala spuria. तो जो उनकी मूवमेंट है उसको पॉलिसिस मसल कंट्रोल करती है, it is also accessory muscle. Next आ जाती है टेंसर मसल। तीन टेंसर मसल्स हैं मेनली, एक और भी टेंसर मसल होती है, उसको एग्जैक्टली टेंसर मसल नहीं कहते बट वो सिमिलर होती है टेंसर के। तो मेनली तीन टेंसर मसल है, one is tensor longus, other is tensor brevis and other is tensor accessorius. इन तीनों का काम है प्री पैटेजियम की स्ट्रेचिंग करना फ्लाइट के टाइम पे। तो और फोर्थ जो टेंसर मसल जैसी मसल आ जाती है इट इज टेंसर पोस्टीरियरिस, ये पोस्ट पैटेजियम को स्ट्रेच करके रखती है। तो अभी हमने पढ़ लिया है जो फोर लिम्ब की मसल्स हैं या विंग्स की मसल हैं उनको हम पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट हम पढ़ रहे हैं मसल्स ऑफ हाइंड लिम्स। अब देखिए जो हाइंड लिम्स हैं ये प्रॉपर हाइंड लिम्स ही हैं, ये विंग्स में मॉडिफाइड तो होती नहीं है। तो हाइंड लिम्ब देख लेते हैं, ये है हाइंड लिम्ब का ऊपर वाला पार्ट, फिर नीचे और फिर उसके बाद आ जाता है फुट। तो ये जो ऊपर वाला पार्ट है यहाँ पे एक बोन प्रेजेंट होती है फीमर, इस पार्ट को बोला जाता है थाई। उसके बाद नीचे वाला पार्ट यहाँ पे प्रेजेंट होती है टीबिया एंड फिब्यूला, इस पार्ट को बोला जाता है शैंक। एंड ये लास्ट वाला part this is called as foot. यहाँ पर टार्सल्स प्रेजेंट होते हैं, टार्सल्स, मेटाटार्सल्स होते हैं।
और बिल्कुल जो डिजिट्स वाले होते हैं दैट आर फेलेंजेस, डिजिट्स की बोन। दोबारा देख लीजिए, ऊपर वाला पार्ट थाई, इसके अंदर फीमर होगी, शैंक में टीबिया फिब्यूला एंड फुट में टार्सल मेटाटार्सल फेलेंजेस। अब हम स्टार्ट करते हैं muscles of hind limbs. Hind limbs में, हाइंड लिम्स का काम होता है जब भी बर्ड ने रिलैक्स करना है तो या तो ये किसी पेड़ की ब्रांच पे जाके बैठ जाएगी या किसी वायर पे बैठी हुई हमें मिलेगी। जब भी इसने सोना है तो भी वायर पे या ट्री पे जाके बैठ जाएगी। तो जब ये ट्री की या वायर की ब्रांच पे जाके बैठेगी तो ये अपने हाइंड लिम्स की फुट को यूज करेगी। फुट के जो डिजिट्स हैं इनको इस वायर के अराउंड रोल कर देगी एंड ये रोल करके वहां पे रिलैक्स करेगी। इस चीज को बोला जाता है पर्चिंग मैकेनिज्म। मतलब जो बर्ड ने अपने फुट को यहाँ पे कर्व करके रख दिया और अपने आप को रिलैक्स करने के लिए अपनी बॉडी, पूरी बॉडी को तो रिलैक्स कर रखा है, सिर्फ फुट को यहाँ पे अलाइन करके अपने आप को उस पे बिठा रखा है। This is called as perching mechanism. And जिस चीज पे ये बैठी है, चाहे वो ब्रांच है ट्री की या वायर है, इसको बोलेंगे पर्च। तो अब देखते हैं हम पर्चिंग मसल्स कौन सी हैं। दो तरह की पर्चिंग मसल्स होती हैं, one is flexor muscle, other is extensor muscle. Starting with flexor muscles, आठ फ्लेक्सर फ्लेक्सर मसल्स होती हैं टोटल, एंड ये टीबियो टार्सस बोन के बैक में प्रेजेंट होती हैं। Now what is tibio tarsus? ये देखिए, ये थी टीबिया, टीबिया और फिब्यूला यहाँ थी। टीबिया एंड ये जो टार्सल्स हैं ये दोनों कनेक्टेड होते हैं एक जगह पे, that is called as tibio tarsus. तो टीबियो टार्सस के पीछे ये प्रेजेंट होती है। एंड ये सारे जो आठों की आठों फ्लेक्सर मसल्स हैं ये नी जॉइंट के पास जाके सारे इंसर्ट हो जाते हैं, नीज में जाके इंसर्ट हो जाती हैं। अब इन आठ में से जो छह फ्लेक्सर मसल्स होती हैं ये अपने टेंडन्स को पास करती हैं फेलेंजेस में। कौन सी फेलेंजेस में? एंटीरियर टो की फेलेंजेस में। एंड जो दो बची हुई फ्लेक्सर मसल हैं ये हाइंड टो की फेलेंजेस में अपने टेंडन्स को पास करते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, देखिए छह फ्लेक्सर मसल्स तो क्या कर रही हैं, एंटीरियर टोज को कंट्रोल कर रही हैं, एंड दो फ्लेक्सर मसल, सिर्फ दो फ्लेक्सर मसल पोस्टीरियर को या हाइंड टो को कंट्रोल कर रही है, जिसको हेलक्स भी बोला जाता है। हमने ये देखा हुआ है ना कि जो बर्ड जब बैठती है वायर के ऊपर तो उसका एक तो एक डिजिट आगे होता है और बचे हुए जो तीन डिजिट्स हैं वो पीछे होते हैं। तो ये जो तीन हैं these are controlled by six flexor muscles and one is controlled by two flexor muscles. This one is called as hind toe और हेलिक्स। अब कुछ इंपॉर्टेंट फ्लेक्सर मसल्स के नाम याद रखने हैं हमने। One is amplius, other is peroneus medius, gastrocnemius, flexor perforans. अब देखिए ये काम कैसे करेंगी। जब बर्ड स्लीपिंग में होगा, बॉडी को इसने रिलैक्स करना है, सारा का सारा वेट इसके हाइंड लिम्स पे आ जाएगा। तो इसके हाइंड लिम्स में जो ये टेंडन्स हमने पढ़े, जो टीबिया टार्सस को कनेक्ट करके रखता है, ये टेंडन्स टाइट हो जाएँगे, ये और ये। This one is tibia and tarsal is this one. इन दोनों में जब टाइटनिंग होएगी तो ये जो फुट है ये भी अपने आप को कॉन्ट्रैक्ट कर लेगा। तो फाइनली बॉडी तो रिलैक्स हो जाएगी, सिर्फ इतना सा पार्ट अपने आप को कॉन्ट्रैक्ट करके बर्ड को संभाल लेगा। सो, अब देखिए, when a bird sleeps with body relax, the weight of body bends the ankles. Tendons जब अपने आप को कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, एंकल बेंड हुए एंड टेंडन टाइट हुए, जिसकी वजह से एक फर्म ग्रिप आ जाएगी पर्च पे बैठे हुए बर्ड के पास। तो अब बर्ड जो है वो गिरेगा नहीं एटलीस्ट। फिर ये क्या करेगा, अपने आप को और बचाने के लिए अपने टेंडन्स को और ज्यादा टाइट करेगा। जो इसके फ्लेक्सर मसल्स हैं वो टेंडन को टाइट करके टार्सो मेटाटार्सस को कनेक्ट कर देगी एंड जो हमने ये पढ़ा था टीबिया टार्सस, ये दोनों भी एक दूसरे दूसरे को कनेक्ट कर लेंगे। फाइनली होगा क्या, इनकी वजह से इंटरलॉकिंग हो जाएगी डिजिट्स की। डिजिट और पर्च एक दूसरे के अंदर अपने आप को ऐसे इंटरलॉक करके रख लेंगे। अब क्या होगा, बर्ड की फुल ग्रिपिंग हो गई है, अब वो बर्ड नीचे नहीं गिरेगा। अब जब उस बर्ड को उठना है, उसने रिलैक्स कर लिया, जब वो उठेगा नींद से तब काम करेंगी एक्सटेंसर मसल्स। अब उसको ग्रिपिंग छोड़नी है और अब उड़ जाना है। तो अब क्या होगा, toes, the toes are unlocked by raising of body by extensor muscle. अब बिल्कुल अपोजिट होगा, जो टीबियो टार्सस कनेक्टेड थी, टीबियो मेटाटार्सस कनेक्टेड थी, वो एक दूसरे को कॉन्ट्रैक्टेड थी पहले, अब वो रिलैक्स करके एक दूसरे को छोड़ देंगे। जैसे ही उन्होंने छोड़ा, बर्ड बिल्कुल फ्री हो गया, ग्रिपिंग लूज हो गई, फाइनली अब वो टेक ऑफ कर सकता है, उड़ सकता है। This is all about muscular system of birds.